नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? आज मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप सिंपल सिंपल क्वेश्चंस के आंसर करके छोटे छोटे पोस्ट डाल के पैसे कमा सकते हैं। बहुत सारे यूट्यूबर हैं जो काफ़ी मेहनत करते हैं, यूट्यूब चैनल क्रिएट करते हैं, कंटेंट क्रिएट करते हैं और काफ़ी समय लग जाता है उनको चैनल को मोनेटाइज करने में, पैसे अर्न करने में। लेकिन आज मैं एक ऐसे प्लेटफॉर्म के बारे में बात करने वाला हूं जहां पे आपको केवल क्वेश्चंस को आंसर करना है। बहुत सारे लोगों के मन में जिज्ञासाएं होती हैं, क्वेश्चंस होते हैं जो वो उस प्लेटफॉर्म पे पूछते हैं और अगर आपको आंसर पता है तो सिंपली आपको आंसर कर देना है। और वो जो क्वेश्चन है वो किसी भी फील्ड से हो सकते हैं, फिल्म जगत से हो सकते हैं, हेल्थ रिलेटेड हो सकते हैं, वेट लॉस रिलेटेड हो सकते हैं, मनी रिलेटेड हो सकते हैं, फाइनेंस रिलेटेड हो सकते हैं, म्यूजिक रिलेटेड हो सकते हैं। तो जिस भी फील्ड में आपको इंटरेस्ट है, और मुझे पता है कि सभी लोग जो दुनिया में हैं किसी ना किसी फील्ड में उनको इंटरेस्ट होता है, जानकारी होती है, तो उसका आंसर करके आपको पैसे अर्न करने हैं। तो कौन सा प्लेटफॉर्म है, कैसे वहाँ पे आपको अकाउंट क्रिएट करना है, कैसे आपको वहाँ पे अर्निंग होगी, कैसे पोस्ट आपको डालनी है, कैसे आप वहाँ पे अर्न कर सकते हैं, पूरा डिटेल आज मैं आपको देने वाला हूँ। तो सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों अब मैं आपको दिखाता हूँ, गूगल में आपको सर्च करना है Quora और जो पहला लिंक आएगा उस लिंक पे आपको क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पे आपको साइन अप करना है। गूगल से भी कर सकते हैं, फेसबुक से भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं गूगल से साइन अप कर लेता हूँ। तो इसके लिए मैं कंटिन्यू विद गूगल पे क्लिक करूँगा और मैं अपना अकाउंट जो है वो क्रिएट कर लूँगा। उसके बाद आप देखेंगे कि आपका जो अकाउंट है वो क्रिएट हो जाएगा। और क्रिएट होने के बाद आपका जो इंटरेस्ट है, जी हाँ, मीन्स जिस तरह के क्वेश्चंस का आप आंसर करना चाहते हैं या जिस तरह का पोस्ट आप डालना चाहते हैं, जो इंटरेस्ट है उस पर आपको यहाँ पे टिक मार्क कर लेना है। आपको यूट्यूब पे इंटरेस्ट है, म्यूज़िक पे इंटरेस्ट है, आपको लाइफस्टाइल में इंटरेस्ट है, हेल्थ में इंटरेस्ट है, सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। उसके बाद आपको नेक्स्ट करना है और नेक्स्ट करने के बाद आप देखेंगे आपका जो अकाउंट है वो क्रिएट हो जाएगा। ये Quora का जो अकाउंट है वो क्रिएट हो चुका है। इसके बाद जो है आपको यहाँ पे स्पेस क्रिएट करना होता है। जी हाँ, बहुत सारे स्पेस आप क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख रहे होंगे लेफ्ट टॉप में स्पेस का ऑप्शन आ रहा है क्रिएट करने का, यहाँ से आपको स्पेस क्रिएट करना है। जी हाँ, और मैं आपको दिखा देता हूँ कि स्पेस क्या होता है और क्रिएट करने के बाद वो कैसा यहाँ बनता है। तो नीचे जो आप देख रहे हैं यहाँ पे जो हेडलाइन है, नेम है, ये इसी को स्पेस कहते हैं, जिसमें इमेजेस लगे हुए हैं कि जिन्होंने अपना जो लोगो है, लोगो लगाया हुआ है, पीछे टाइमलाइन फ़ोटो लगाया हुआ है। तो ये स्पेस है, इस तरह का स्पेस आपको भी क्रिएट करना है। मैं आपको स्पेस खोल के दिखा रहा हूँ। इसमें फॉलोअर्स होते हैं, इसको लोग फॉलो करते हैं और यहाँ पे जो भी पोस्ट डाले हुए होते हैं उससे रिलेटेड कोई क्वेश्चंस होते हैं अगर किन्हीं के पास तो वो पूछ सकते हैं। तो ये स्पेस है, इस तरह का स्पेस आपको क्रिएट करना होता है। और अब मैं आपको दिखाऊंगा कि स्पेस क्रिएट कैसे करना है। तो होम पेज में हम लोग फिर से वापस आएंगे और उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे आपको स्पेस क्रिएट करना है। क्रिएट स्पेस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सबसे पहले स्पेस का नाम आपको यहाँ पे रखना है। तो जिससे भी रिलेटेड आप स्पेस आप बनाना चाहते हैं उस तरह का नाम आपको यहाँ पे डाल देना है। और बहुत सारे स्पेस आप क्रिएट कर सकते हैं। बहुत सारी चीज़ों पे आपने इंटरेस्ट शो किया है तो आप बहुत तरह के जो स्पेस है आप क्रिएट कर सकते हैं, उसको मोनेटाइज कर सकते हैं, जो आगे मैं आपको दिखाऊंगा। तो यहाँ मैंने इसका नाम रख दिया यूट्यूब चैनल हेल्प, ठीक है। और यूट्यूब चैनल हेल्प में आप क्या बताने वाले हैं, थोड़ा सा आप ब्रीफिंग देना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आप ब्रीफ कर सकते हैं। तो यहाँ पे जैसे मैं लिख देता हूँ यूट्यूब टिप्स एंड ट्रिक्स, उसके बाद मैं लिख देता हूँ ideas to improve YouTube channel views, and उसके बाद लिखूँगा मैं यूट्यूब मोनेटाइजेशन। तो ये जो टॉपिक्स हैं, इस टॉपिक्स के बारे में बहुत सारे सवाल्स होते हैं लोगों के मन में, तो उसके आंसर आप यहाँ पे कर सकते हैं या इससे रिलेटेड पोस्ट आप डाल सकते हैं। तो उसके बाद क्रिएट पोस्ट पे क्लिक करना है। थोड़ा सा ऊपर करेक्शन कर लेता हूँ मैं, कैपिटल में कर देता हूँ कुछ वर्ड्स को, और उसके बाद यहाँ पे क्रिएट पे मैं क्लिक करूँगा। जैसे ही क्रिएट पे मैं क्लिक करूँगा, आप देखेंगे कि यहाँ पे जो आपका स्पेस है वो क्रिएट हो चुका है। और इनवाइट लिंक भी आप यहाँ से कॉपी करके अपने फ्रेंड्स को या आप ऐसे जगह पे सोशल नेटवर्क साइट्स पे आप शेयर कर सकते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा फॉलोअर्स जो हैं आपके स्पेस को फॉलो करें। तो ये आप देख सकते हैं। तो आप देख सकते हैं मेरा जो स्पेस है वो क्रिएट हो चुका है यूट्यूब चैनल हेल्प। और यहाँ पे आप जो हैं अपना आप लोगो आप यहाँ पे चाहे तो आप सेट कर सकते हैं, अपना टाइमलाइन फ़ोटो आप सेट कर सकते हैं यहाँ पे। और उसके बाद नीचे आप इस स्पेस को मोनेटाइज करने का आपको ऑप्शन मिलता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं बीच में आपको एक ऑप्शन मिल रहा है मोनेटाइज करने का, मीन्स आप अपने आंसर्स को, अपने पोस्ट को आप मोनेटाइज कर सकते हैं। तो गेट स्टार्टेड पे आपको क्लिक करना है। सबसे पहले अपना जो कंट्री है वो सेलेक्ट कर लेनी है, तो इंडिया में सेलेक्ट कर लेता हूँ, देन मैं सबमिट करूँगा। और सबमिट करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे किस तरह का मोनेटाइजेशन आप रखना चाहते हैं। अगर आप सब्सक्रिप्शन आप रखना चाहते हैं वो भी ऑप्शन मिलता है, मतलब जो भी लोग आपके सब्सक्रिप्शन को बाई करेंगे वही आपके पोस्ट को पढ़ पाएंगे। या अगर आप सब्सक्रिप्शन नहीं रखना चाहते हैं, इसको आप स्किप करना चाहते हैं, मैं भी इसको स्किप करूँगा। सब्सक्रिप्शन वाला ऑप्शन जब आपके बहुत सारे फॉलोअर्स हो जाते हैं तब उसको लेना चाहिए। तो मैं इसको यहाँ से स्किप कर देता हूँ और स्किप करने के बाद जो सेकेंड वाला जो ऑप्शन है वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो सेकेंड वाला जो ऑप्शन है वो है Quora plus revenue sharing. Means Quora के जो सब्सक्राइबर्स हैं वो जो रेवेन्यू जो देते हैं Quora को, उसमें रेवेन्यू शेयरिंग जो है Quora भी आपको देगी। इस तरह का यहाँ पे मोनेटाइजेशन प्लान है, इसको आप ले सकते हैं, अच्छा प्लान है। फिलहाल मैं स्किप कर देता हूँ, बाद में मैं इसको ऐड कर लूँगा। उसके बाद है ऐड रेवेन्यू शेयरिंग। तो यहाँ पे ऐड रेवेन्यू शेयरिंग मीन्स जितने भी आप क्वेश्चंस डालेंगे या पोस्ट डालेंगे उसके नीचे जो एड्स आएंगे उसका जो रेवेन्यू शेयरिंग है वो आपको मिलेगा। तो यहाँ पे मैंने इसे इनेबल कर दिया है और गो टू माई स्पेस पे मैं क्लिक करूँगा। तो ये मेरा जो स्पेस है अब मोनेटाइज हो चुका है। अब यहाँ पे मुझे अपना जो बैंकिंग डिटेल है वो डालनी है ताकि जो मैं पैसा अर्न करूँ वो मेरे बैंक में ट्रांसफ़र हो सके। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे आपको बैंकिंग डिटेल जो है वो सेटअप करने का ऑप्शन मिल रहा है, पेमेंट मेथड। तो यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा और उसके बाद सबसे पहले यहाँ पे मैं कॉन्टैक्ट नंबर जो अपना है, कॉन्टैक्ट ईमेल आईडी जो मेरा है वो यहाँ पे मैं डाल दूँगा और उसके बाद मैं कंटिन्यू करूँगा। कोई भी ईमेल आईडी आप यहाँ पे डाल सकते हैं। डालने के बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू करना है। कंटिन्यू के बाद आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर डालना है। तो मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, ओटीपी आपको यहाँ पे पुट करना है और पुट करने के बाद आप देखेंगे कि यहाँ पे आपका जो बैंकिंग डिटेल है वो आपसे यहाँ पे मांगा जाएगा, आपको डालना होगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे ओटीपी जो है वो पुट कर लेना है। तो यहाँ पे आपसे यहाँ पे देखिए कंपनी यहाँ पे सेलेक्ट है, इसको इंडिविजुअल कर लेना है क्योंकि आप इंडिविजुअल यहाँ पे आपने अकाउंट क्रिएट किया है। कंटिन्यू पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आप देखेंगे कि यहाँ पे आपको फर्स्ट नेम, लास्ट नेम और डेट ऑफ बर्थ, ये तीन चीज़ यहाँ पे आपको डालनी होती है। तो ये तीनों चीज़ मैं यहाँ पे डाल लूँगा और डेट ऑफ बर्थ भी मैं यहाँ पे डालूँगा। उसके बाद मैं कंटिन्यू पे फिर से क्लिक करूँगा। उसके बाद यहाँ पे बैंक डिटेल हम लोगों को फिल करना है। अकाउंट होल्डर नेम में मेरा नाम शो हो रहा है, नीचे आईएफएससी कोड, अकाउंट नंबर और कंफर्म अकाउंट नंबर, ये तीन चीज़ जो है फिल करना है और उसके बाद सेव करनी है। तो मैंने ये सब कुछ फिल करके सेव कर लिया है। अब मैं यहाँ पे एग्री एंड सबमिट करूँगा। मेरा डिटेल जो है वो एग्री एंड सबमिट होने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं 10 डॉलर मिनिमम आपको अर्न करने हैं पे आउट को लेने के लिए या बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करने के लिए।
के बाद ऊपर में आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा ऐड क्वेश्चन। जी हाँ, यहीं से आपको पोस्ट क्रिएट करना है या क्वेश्चन आपको यहाँ पे डालना है। जो लोग क्वेश्चन को पढ़ के उसको आंसर कर सकते हैं या आप पोस्ट डालेंगे, उस पोस्ट पे बहुत सारे लोग जो है वो क्वेश्चन पूछते हैं। तो यहाँ पे आप क्रिएट पोस्ट का भी आपको ऑप्शन मिल जाता है और ऐड क्वेश्चन का भी ऑप्शन मिल जाता है आपको। तो जैसा भी आपको पोस्ट डालना है, क्वेश्चन डालना है, पोस्ट डालना है, जो भी आपकी इच्छा है आप डाल सकते हैं, ताकि उसमें ज़्यादा से ज़्यादा आपकी जो फॉलोअर्स है वो इंगेज हो, उस टॉपिक को रीड करे, उस पर री क्वेश्चंस आस्क करे या आंसर आस्क करे, जिससे आपकी जो फॉलोअर्स वो इंक्रीज हो, आपके व्यूज़ बढ़े, ताकि आप पैसे यहाँ से अर्न कर पाएँ। तो ये तरीका है और सारा जो डिटेल है वो मैंने आपको बता दिया है कि कैसे अकाउंट क्रिएट करना है, कैसे बैंक डिटेल आपको डालनी है, कैसे स्पेस क्रिएट करना है और कैसे आपको अर्निंग करना है। अर्निंग का ऑप्शन आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये लेफ्ट साइड में नीचे में अर्निंग का ऑप्शन है, यहाँ पे आप अपनी अर्निंग्स को देख पाएंगे। और जब आपका टेन डॉलर हो जाएगा तो आपको ट्रांसफ़र करने का भी ऑप्शन यहाँ पे मिल जाएगा। जितना चाहे स्पेस आप क्रिएट कर सकते हैं, जितने चाहे चीज़ों में आपका इंटरेस्ट है आप स्पेस क्रिएट करें और स्पेस क्रिएट करके उसमें पोस्ट डालें और लोगों को इंगेज करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा रेवेन्यू जो है वो जनरेट हो पाए। तो ये तरीका है, आजमाएं और Quora से पैसा अर्न करना शुरू करें। Thank you.